हम गौरी नंदन शी गनेश की कथा सुनाते हैं, आवन कथा सुनाते हैं क्यूं सब दीवों में सब से पहले पूझे जाती हैं, हम कथा सुनाते हैं हम गौरी नंदन शी गनेश की कथा सुनाते हैं, आवन कथा सुनाते हैं क्यूं सब दीवों में सब से पहले पूझे जाते हैं, हम कथा सुनाते हैं पत्य जी महराज, मेरे बना दो बिगडे काज कैसी जन में हुआ गन पत का पहले तुम ही बताएं गोरा कक्षन श्वगण तो जब तब ही आ जाएं एक दिन को रामात आगई करने को वो असना बोली नंदी को रखना तुम धार पे अपना ध्यान महलों के भीतर कोई भी आनी ना पाए सान ध्यान मेरा जब तक पुराना हो जाए हाथ जोड कर नंदी ने कह जैसा मा अदेश लेकिन भोली नाथ आगई करने को प्रवेश भोली नाथ को नंदी लेकिन रोकना पाती है पावन कथा सुनाती है क्यूं सब दियों में सब से पहले पूझे जाती है हम कथा सुनाती है तेगदपत्य जी महराज मेरे बना दो बिगड़े काज तेगदपत्य जी महराज मेरे बना दो बिगड़े काज गोरा ने कह नंदी से क्यों ना मानी मेरी बार बोले नंदीरो को कैसे खुद थे भोले ना मन में मा गोरा की तो है एक विचारा आया अपने उबटन सीमा ने एक पुतला है बनाया मंत्र शक्ति से पुतली में वो फूक दी है प्राण शुभ मोहट में मा गोरा ने नाम रखा घनेज बोली मा की आग्या कारी बन कर तुम रहे इना है मेरा विश्वास मेरा तुम मानोगे कहना हाथ जोड़ वो मा गोरा कोशे सनवाते है आवन कथा सनाते हैं क्यूं सब दियों में सब से पहले पोजे जाते हैं हम कथा सनाते हैं देगण पत्य जी महराज मेरे बना दो बिगडे काज फिर एक दिन गोरा मात आ गई करने को असनना बिधा दिया गणपत को बना कर पहरे पे दरवान भोले नाथ फिर मेहलों में जाने को आते हैं बैठो कोन बालक है दार पे समझना पाते हैं पूछा भोले नाथ ने कोन होर कहां से आए अपना परचे गणपत नी भोले को दिया बताएं करने लगे प्रवेशो भीतर गणपत नी रोकां कहने लगे भोले क्यों हमको तुमने है टोकां हम खुद स्वामी गोरा के जब मर जी आती हैं पावन कथा सुनाती है यूं सब दियों में सब से पहले पूझे जाती हैं हम कथा सुनाती है ते गणपत जी महराज मेरे बना दो बिगडे काज बोले गणपत भोले कोई माक है आदेश जब तक नहीं कही माता ना आप करें प्रवेश है बिनती मेरी के वापस आप लोट जाओ नंदी से कहने लगे भोले इसको जरा हटाओ नंदी ने भी गणपत को है बार बार समझाया माने नहीं वो फिर नंदी ने बल का प्रयोग दिखाया बड़े हिबल शाली है गणपति नंदी हारे है फिर तो श्योगन उनी हटानी आगे सारे है सब मिल करके भे गणपत को हटाना पाते है पावन कथा सुनाते है सब दियों में सब से पहले पूझे जाते हैं हम कथा सुनाते है एगणपति जी महराज मेरे बना दो बिगडे काज मेरे बना दो बिगडे काज फिर तो भोली नाथ ने सब देवों को बोलाया सारे ही देवों ने गणपत को फिर समझाया हाटे नहीं जब द्वार सिवों तो किया है बल प्रयों पाच शतियां इंद्र देवनी गणपत पे दे छोट लेकिन पाच शति भी कुछ काम ना आई थी लोट गए वों जब गणपत ने गदा चलाए थी फिर तो भोले नाथ कोस पे सोध हुआ भारी लेकर की त्रिशोल आ गई स्वयम जटा धारी कोध में आकर भोले अपना त्रिशोल चलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जी सब दी ओमी सब से पहले पूझे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ते गदपत जी महराज मेरे बना दो बिगडे काज वार से फेत्र शोल गरदन हो गई थी म्यारी गोरा माने जब देखा तो रुदन किया भाई बोली के क्या कि आपने ये तो भोले ना त्वार पिये तो बन के खड़ा था माने के मेरी बात लाल मेरे के प्राण तुम्हे वापिस होंगे लोटाने रोरों के छिल्लाए मा गोरा बत ना माने केहने लगे के भोली गनीश का खंडित शीश होंग पेठ घुमा करके सोई हो जो बच्चे सीमा उस बच्चे का शीश तो फिर गंडपत को लगाती है पावन कथा सुनाती है कि सब दियों में सब से पहले पूझे जाती हैं हम कथा सुनाती है इगडपत जी महराज मेरे बना दो बिगडे काज शिवगन तो फिर गोरा माने लेने शीश पर ठाए पीठ घुमा सोई मा जिसके वो बालक ना पाए खोज खोज वो हार गए है छानी दिशा सभी एक हथनी आई नजर थी उन सब को तो तभी हथनी के बचे की गरदन तो वो ले आए भोले नाथने वो गरदन गनबत को दे लगाए लगी जुगज की गरदन तो वो जिन्दा हो जाते सबसे पहले मात पिता को शीश वो जुकाते इसलिए तो घजानन भी कहलाती है पावन कथा सुनाती है सब दीओं में सबसे पहले पूझे जाती है हम कथा सुनाती है इगडपत जी महराज मेरे बना दो बिगडे काज एक दिन कर्तिक और गनेस में योही चल गए बाद हम दोनों के मात पिता तो गोरा भोले राद कर्तिक बोले मैं हूँ बड़ा और तुम छोटे हमसे फिर भी माने क्यूं जाते हो तम तुम सबसे पूझे नी सी बात को ब्रह्महा के पास आए किन्तो तर ब्रह्महा जीने उन्हे न दे पाए बोले ब्रह्महा विश्णोजी को मुझसे ज्यादा आग्या विश्णोजी शायद कर सकते इसका तो समाधा विश्णोजी की शरण में फिर तो दोनों आते हैं पावन कथा सुनाते हैं सब दियों में सबसे पहले पूझे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं विश्णोजी तो दोनों को ही उत्तम बतलाएं लेकिन उनके उत्तर से सहमत न हो पाएं बोले विश्णोजी भोले देंगे इसका सही उतर पूझाओ ये प्रश्ण तुम तो न से हैं जाकर दोनों लेकर प्रश्ण यही भोले के पास आये सुनकर की ये प्रश्ण भोल जी फिर तो मुसकाए बोले इस ब्रम्हांड का चकर लगाना होगा उत्तम साबित करना है उस पहले आना होगा अपने मयूर सी सुनकर कार्थिक उड़ जाते हैं पावन कधा सुनाते हैं जो सब दियों में सब से पहले पूझे जाते हैं हम कधा सुनाते हैं ते गड़ पत्य जी महराज मेरे बना दो बिगडे काज उड़े कार्थिक तो गनेश भी मन में मुसका आएं मुसक सी तो पीछा मोर का किया नहीं जाएं अपने बल बुधी का फिर तो है प्रयोग कियां मात पिता का ही चकर गनपत ने लिया लागा आपकी ही चर्णों में मेरी सारी सृष्टी है कहने लगे कि भोले तुम्हार दूर दृष्टी है लोटिक जब कर्थिक आई तो देखती चकरा आई कैसे मुझसे पहले ब्रम्हांड गूम आएं भोले जी फिर उनको किस्ता सभी बताती है पावन कथा सुनाते हैं कि सब दी उमी सब से पहले पूझे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ए गड़ पत्य जी महराज मेरे बना दो विगडे काज ए गड़ पत्य जी महराज मेरे बना दो विगडे काज मात पिता की चर्णों में ही होता है संसार कार्टिक ने भी अब मानी थी गणपत से हार भोले ने वरदान दियाओ तम कहलाओगे सब दियों में सब से पहले पूझे जाओगे सब दियों ने गणपत की बोली फिर जय जयकार इसलिए इनकी पहले पोझा करता संसार सद बोधी की मालिक है गोरी नंदन गनेश शत शत बार नमन करता है तुमको ये खोज सुरेश हंस राज रेलन सुरिया मेहिमा गाते है पावन कथा सुनाते है जो सब दियों में सब से पहले पोझे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं जर्पति जी महराद मेरे बना दो बिगड़े गात